बच्चों आपने मूवी जरूर देखी होंगी, नहीं देखी? नहीं देखी भाई? देखी है ना, वेरी गुड। और मूवी में एकदम आखिरी में जब कास्टिंग स्टार्टिंग की खत्म हो जाती है तो लिख के आता है डायरेक्टेड बाय, और यहाँ पे सो कॉल्ड किसी का नाम होता है। समझ आ गया? तो सर ये डायरेक्टेड बाय और प्रोड्यूस्ड बाय में फर्क क्या होता है? एक्चुअली जो पैसा लगाता है, जो फाइनेंसर होता है, उसके लिखते हैं produced by. Is that clear? और मूवी की लोकेशन क्या होगी, कहाँ से कैमरा आएगा एंड ऑल that. वो ना सोचिएगा जो कैमरा लेके रिकॉर्डिंग करता है वो कैमरामैन होता है। Is that clear? उसके अलावा एक छोटी सी स्क्रीन पे मॉनिटरिंग करता रहता है कि सीन ठीक रिकॉर्ड हो रहा है कि नहीं, आप उसे मूवी का डायरेक्टर बोलते हैं। Is that clear? तो सिमिलरली मैनेजमेंट में भी ये कॉन्सेप्ट है children, which is called as a directing. तो सब लोग झटपट अपनी कॉपी में अपडेट कर ले। तो जो डायरेक्टिंग होता क्या है, सिंपल भाषा में बात करें तो मैनी अ टाइम्स आपकी मम्मी आपको अब तो कम बोलती होंगी, उसके दो रीजंस हैं, या तो आप खुद इतने एफिशिएंट और इतने सिंसियर या ओबीडियंट हो गए, या तो सो कॉल्ड मम्मी ने आपको मान लिया सी जी। क्या मान लिया? ये क्या होता है सर? चिकना घड़ा। जितना भी बोलते रहो इन मनुष्यों की सेहत पे कोई फर्क नहीं पड़ेगा। ये जाहिल 180 डिग्री का एंगल बनाते हैं हर बात का, एक कान से अंदर जाता और दूसरे से बाहर, नहीं सीधा टेढ़ा मेढ़ा कैसे बाहर जरूर आता है। तो दो रीजंस होंगे। बट कुछ बच्चों को पापा मम्मी बोलते रहते होंगे पढ़ो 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 पढ़ो। जैसे मेरी और मेरी बहन की जो परवरिश हुई उसमें थोड़ा सा पार्शियलिटी थी। मेरे को हमेशा टोका जाता था पढ़ने के लिए, उसे कभी नहीं टोका जाता था। तो मेरे को लगता था मैं बहुत डांट खाता हूँ, बहुत डांट खाता हूँ। फिर एक दो बार मम्मी बताई, नहीं ये मेरे मुंह की आवाज नहीं है, ये कुछ जाहिलों गवारों का मोबाइल फोन बीच में क्लास में बज जाता है। तो फिर मम्मी बताई कि भाई वो तो खुद से पढ़ लेती है और तुम नहीं पढ़ते हो खुद से। तो फिर जब मार्कशीट आती थी उसका 85 भी आ गया और रोने लग जाती थी, मेरा 75 भी आ गया, मैं खुश रहता था। ये खैर लड़कियों की इम्बाइब कैरेक्टरिस्टिक्स होती है, लड़कियां बुरा ना माने इस बात को। 99 में भी ऐसे दहाड़ दहाड़ के रोएंगी कि जैसे वही एक नंबर सब कुछ था, और उनको समझाना पड़ता है अरे बेवकूफ इसमें तीन लड़के पास हो सकते थे। समझ में आ गया? तब भी कॉन्फिडेंस लेवल उनका हाई नहीं होता है, वो 99 पे रोएंगी ही रोएंगी। तो खैर ये भगवान ने भाई कैरेक्टरिस्टिक दी है। और बाकी फिर शादी के बाद अगर सासू माँ कंटाइन मिल गई पूरे खानदान को रुलाएंगी। समझ में आया कि नहीं आया? समझ में आ गया? तो भाई ये डायरेक्टिंग का मतलब सिंपल भाषा में आप समझ गए। तो it has four element children. टोकने को भी डायरेक्टिंग ही बोला गया है हमारे हिंदुस्तानी मैनेजमेंट सिस्टम में चिल्ड्रन। चार एलिमेंट्स होते हैं डायरेक्टिंग में। कितने एलिमेंट्स बच्चों? चार। हाँ सर, पहला इंट्रोडक्शन टू डायरेक्टिंग है। अरे नहीं भाई, चार। मम्मी ड्रोन की तरह स्पेस मिशन की तरह आपको मून समझते हुए आपके अगल बगल मंडराती रहती हैं। What she is doing? Supervision. पढ़ रहे हो कि मोबाइल में पबजी खेल रहे हो? पबजी खेलना ज्यादा पसंद है तो चलो सब्जी बना दो थोड़ी सी। There after कभी आप थोड़ा सा लो फील करते हैं। कैसे लो फील करते हैं? भाई 99 मार्क्स आ गए, दहाड़ दहाड़ के रो रहे हैं, मम्मी समझा रही हैं बेटा तीन लड़के पास हो जाते, अपने भाई को देख बयालीस नंबर आया है, कितना खुश है, ऐसा लग रहा है कि सो कॉल्ड उसके पिताजी मुकेश अंबानी और शादी में पांच हजार करोड़ खर्च होएगा। तो this type of talk delivered by mummy is called as what? Motivation. हमारे जब कभी किसी सब्जेक्ट में कम नंबर आते थे, COMMERCE में तो खैर कभी कम आया नहीं और साइंस में कभी ज्यादा की उम्मीद ही नहीं लगाई थी, तो नंबर कम आता था, पापा एक ही बात बोलते थे, कोई टेंशन की बात नहीं, इतना बड़ा BUSINESS है कौन हैंडल करेगा। That was his motivation और वही मेरे लिए डीमोटिवेशन बन जाता था। और उसी दिन से ठान लिया था, भीख मांग लूंगा, इनकी जायदाद हड़प लूंगा, बट इनका BUSINESS कभी कंटिन्यू नहीं करूंगा। खोपड़े में बात गई कि नहीं गई? इसलिए भाइयों बहनों को सबको पढ़ा लिखा के बाहर भेज दिया, पूरा छत्र राज है। समझ में आ गई बात? What is leadership? Sir ये बाबा रामदेव को हमने सुना हुआ है, नहीं वो भी लीडर होते हैं खैर। तो मोटिवेशन शब्द का मतलब समझ में आ गया, कोई ऐसी एक्ट जो आपके अंदर एक एंथुजियाज्म या will create कर दे to do something is called as what? Motivation. तो एपीजे अब्दुल कलाम साहब जब बोलते थे तो वो भी मोटिवेशन था, और ओसामा चाचू जब बोलते थे वो भी मोटिवेशन था। तो कुछ लोग कहते हैं ओसामा बिन लादेन जी की बातें नेगेटिव मोटिवेशन है और एपीजे अब्दुल कलाम साहब की बातें पॉजिटिव मोटिवेशन है। ऐसा कुछ नहीं है भाई, सबका जील एंथुजियाज्म करना, आपको एक will create करनी है कुछ अचीव करने के लिए, that is motivation. तो मोटिवेशन हमेशा पॉजिटिव होता है, ह्यूमन रेस उसको नेगेटिव या पॉजिटिव बना देती है। Is that clear? Leadership, what children? Leadership. वो बोलते हैं ना मोदी जी के नेतृत्व में अब की बार 400 पार। समझ में आ गया? 400 पार हुआ, लोगों ने 28% जीएसटी काटा, 255 सीट दे दी। बड़ा जीएसटी काउंसिल की बैठक करते थे, लोगों ने खुद बैठा दिया उनको। तो लीडरशिप क्वालिटी क्या होती है? आपके स्कूल में मॉनिटर होगा, टीचर का सबसे बड़ा चुगलखोर, समझ में आ गया? तो भाई जो भी इंस्ट्रक्शन क्लास में आएगा थ्रू the monitor आएगा, या आपके घर में डिसीजन मेकिंग पावर किसी के पास होगी और वो सब लोगों के डिसीजंस को सुनते होंगे, फिर एक फाइनल डिसीजन लेते होंगे। So anybody who is leading the reaction in chemistry और leading the organization is called as a leader. कोई नया आइडिया आया सुंदर पिचाई साहब के दिमाग में कि भाई हमारा गूगल क्रोम तो अच्छा चल ही रहा है, बट उसके अंदर थोड़ी कैपेबिलिटीज और ऐड करते हैं, थोड़ा सा उसको साइकोलॉजिकल बना देते हैं, और उसी को बच्चों बोलते हैं what? Artificial intelligence. तो जब इसमें आर्टिफिशियल इंटेलिजेंस का कॉन्सेप्ट जुड़ गया और अलग से इसकी ब्रांडिंग कर दी, तो पहले गूगल इसको बार्ड के नाम से बेचता था या सर्विस देता था, now it is Gemini, now it is Gemini. तो अब सुंदर पिचाई साहब ने सोचा कि भाई ये एक नया कॉन्सेप्ट है इंटरनेट की दुनिया में, सर्च वगैरह तो सब पुराना हो गया, अब प्रिडिक्शन चलेगा। क्या चलेगा? प्रिडिक्शन। और इसीलिए इसको जीपीटी क्यों बोलते हैं भाई?
जीपीटी क्यों बोलते हैं? मैंने आपको फुल फॉर्म एक दो बार बताया है, शायद आपको याद होगा। ये बताया? अरे बताया, कैसे मान लो? जेनरेटिव प्री टेक्स्ट, जो आप सोचेंगे ये बना देगा, जो आप सोचेंगे ये बना देगा। खोपड़े में बात गई। आपने देखा होगा मैंने अपने कुछ चैनल्स पे कुछ वीडियोस वगैरह शॉर्ट डाले थे, अभी उस पर और रिसर्च कर रहा हूं। तो सो कॉल्ड ये बात जब सुंदर पिचाई साहब ने अल्फाबेट कंपनी जिसके वो सीईओ हैं, जिनकी so called Google is a sister concern, उनके मैनेजिंग डायरेक्टर, उनके चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर को जब बताई कि भाई अब दुनिया इस तरफ मूव कर रही है, तो अगर इसमें काम करें तो हमारे रेवेन्यूज बढ़ सकते हैं, तो he is performing what? Leadership. समझ में आ गया? And what is this sir? ये तो मोहल्ले में, हमारे घर में, हमारे मोहल्ले में हर जगह चलता रहता है। What is known as communication. तो कम्युनिकेशन तो सबको पता है, ज्यादा बताने की जरूरत नहीं है, बट कुछ गूंगे बहरे क्लास में है तो उनके लिए एक बात जाननी बहुत जरूरी है। जब तक आप फीडबैक नहीं देंगे तब तक कम्युनिकेशन कंप्लीट नहीं होगा। फंडामेंटल लॉजिक इज क्लियर. तो chapter is divided into how many parts children? Four parts. Ready everybody? चलिए। So process of instructing, guiding, counselling and motivating, leading people in the organization to achieve the objectives is called as what children? Directing. तो आपके स्कूल में जब टीचर्स आपको पढ़ाते हैं, it is also directing. They guide you क्या सही है क्या गलत है, it is directing. कभी-कभी वो आपकी समस्या का समाधान भी कर देते हैं और कभी-कभी उनकी खुद की इतनी समस्याएं होती हैं, आप सोचते हैं क्या बेचारे टीचर को परेशान करें, पहले पीरियड में ही चिढ़े हुए लगता आज ब्रेकफास्ट ठीक से इनकी वाली ने इनको नहीं दिया है। Is that clear? और कभी-कभी वो मोटिवेट भी करते हैं, हाँ ठीक है मत पढ़ो, कंपार्टमेंट आएगा। मोटिवेट करें डबल एग्जाम देने के लिए, दो दो मार्कशीट मिलेगी बोर्ड की। तो this is all called as what children? Directing. और जब ऑर्गेनाइजेशन के अंदर के लोग ये नहीं कर पाते तो बाहर से कुछ लोगों को पकड़ पकड़ करने के लिए बुलाया जाता है। इसमें आपने एक बड़े famous so called motivational speaker हैं विवेक बिंद्रा, अभी बीवी इनको खूब चप्पल मारी थी एक दिन, इनका वाला भी एक वीडियो वायरल हुआ था। समझ में आया? इसीलिए कहा जाता है कमरे में जाओ तो चप्पल बाहर उतार के जाओ। हमने भी अपनाना स्टार्ट कर दिया घर में सिस्टम, जब से विवेक बिंद्रा जी का वीडियो देख लिया है। समझ में आ गया? नहीं भाई बहन थे तब तो लड़ाई होती थी, जो हाथ में आ जाए तकिया, चप्पल, घड़ी, चाकू और कैंची तक नहीं पहुंचे थे, क्योंकि पता था धारा 307 लग जाएगी अटेम्प्ट टू मर्डर। आपके यहाँ भी लड़ाई वड़ाई होती होगी? वेरी गुड। तो this is leading brother and sister to achieve the fighting objectives. तो आपके पड़ोसी अगर आपको इस बात में और उत्तेजित कर रहे हैं, प्रोवोक कर रहे हैं, तो वो क्या कर रहे हैं? डायरेक्टिंग कर रहे हैं। समझ में आ गई बात भाई? तो इन मोटिवेशनल स्पीकर्स को बुलाया जाता है। ये मोटिवेशनल स्पीकर पैसे भी ठीक ठाक लेते हैं, 90% केसेस में से बकवास करके चले जाते हैं, एक थोड़ा खाना पीना फ्री में मिल जाता है लोगों को और वो अच्छा काम करने लग जाते हैं कुछ दिन तक। बट आजकल ये जो स्पिरिचुअल गुरुज हैं, गुरु गौरांग दास जी का नाम सुना होगा, इस्कॉन का नाम सुना है चलो?
Yes, sir.
काफी IITians and people from IIMs, इन्होंने नौकरी वोकरी छोड़ दी और यहाँ पे बन गए मोटिवेशनल स्पीकर। क्यों?
सर यहाँ पे हींग लगे ना फिटकरी, रंग चोखा। समझ में आ गया? तो जब भी आपका मन करे बच्चों ज्यादा पैसा कमाने का और आप अपनी जीवन की सोशल जिम्मेदारियों से भागना चाहते हैं, तो आप भी ऐसे ही मोटिवेशनल स्पीकर बन जाइए। मतलब सर ये लोग ढोंगी हैं? हाँ, मैं ये नहीं बोल रहा, महा ढोंगी है, महा ढोंगी। Is that clear? Tough जीवन तो गृहस्थ जीवन है, नहीं समझ में आया? सब कुछ छोड़ छाड़ के गौतम बुद्ध चले गए थे, बड़ा किताबों में लिखा जाता है। मैं दूसरे मोहल्ले भी चला जाता हूँ, मेरी कोई बात ही नहीं करता है। कहते देखो घर छोड़ के चला गया, दो घंटे से आ ही नहीं रहा है। अब क्या बताया, दोस्त ने रोक लिया था, पहले कॉफी पिलाया, फिर कह रहा है सैंडविच खा लो। अब दोस्त फ्री में खर्च कर रहा है तो कौन छोड़ेगा? तो छोड़ छाड़ के ये अध्यात्म का रास्ता अपनाना सो कॉल्ड अच्छी बात है, खराब बात नहीं है, बट पहले अपने जीवन की जिम्मेदारियों को पूरा कर ले। Is that clear? पांच सात साल पहले की बात है, गुजरात बोर्ड का एक कोई जैन स्टूडेंट था चिल्ड्रन, उसने टॉप किया था गुजरात स्टेट बोर्ड में। वो बीटेक वीटेक कुछ किया ही नहीं, संस्कृत का ज्ञान लेने चले गया और बढ़िया बाबा बन गया। मैंने ये बात सही है एकदम, ये बात सही है। खैर दो भाई थे, तो एक ने तो शादी वादी कर ली, परिवार आगे बढ़ गया। दूसरा कह रहा भाई मैं ब्रांच ऑफिस तुमको दूंगा, मैं ये सब रेवेन्यू कलेक्ट करूंगा। तो ये जो बाबा लोग करते हैं, ये भी क्या होता है, DIRECTING। तो थोड़ा ध्यान दीजिए, एक टीचर अपने जीवन काल में कितना कमा पाएगा? एक दो करोड़ रुपए। इंजीनियर पांच दस करोड़, डॉक्टर बीस पच्चीस करोड़, बाबा रामदेव चार हजार crore. Choose your profession wisely. समझ में आ गई बात? और अगर आपने भगवत गीता, कुरान, बाइबल, गुरु ग्रंथ साहिब सब पढ़ लिया, सोलह हजार करोड़ पक्का है आपका। उन्होंने तो एक ज्ञान लिया चार हजार करोड़, तो योगा का भी ऐड कर लिया स्टार्टर्स में आपने बीस हजार करोड़। काम बढ़िया है। मैं सोचता हूं कभी कभी थोड़े और दस पंद्रह साल में जिम्मेदारियां निभा दूं तो आपको नजर आएंगे श्री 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 इनफाइनाइट नंद बाबा। अब यार ये तो हमारे सर हैं, तो मैं भी क्या दूंगा, प्रवचन दूंगा, और ये भी क्या होगा, DIRECTING। And Prayagraj city is very famous for this Dhong Rachao activity during the upcoming grand celebration called as Kumbh Mela, Mahakumbh Mela, super Kumbh Mela, mini Kumbh, micro Kumbh. चलिए झटपट लिख लें बच्चों इस डेफिनेशन को। लेट्स कंटिन्यू बच्चों। So these are the characteristics और features of DIRECTING children. It initiates action और यहीं से लीडरशिप क्वालिटी आती है। It's a continuous process. एक काम खत्म होगा तो दूसरे काम का डायरेक्शन हम आपको दे देंगे। मम्मी ने देखा कि आप एक सब्जेक्ट पढ़ चुके हैं, चलो अब खाना खाओ, अब दूसरा पढ़ाई करो। हम बहुत देर से पढ़ रहे हैं, अब थोड़ी देर रील देखेंगे। मम्मी लगाई कान के नीचे दो घंटा, मैं तेरी रील बनाती हूँ जरा, और वही रील वायरल हो गई पूरी। चाहे टॉप लेवल हो, चाहे मिडिल लेवल हो, चाहे ऑपरेशनल लेवल हो, top level is directed self. I repeat, top level is self directed by the policy that they have. समझ में आ गया? Then they direct the middle level through the policy which they make, and then middle level directs to the operational और सुपरवाइजरी और लोअर लेवल और दलिद्दर लेवल। तो ऑपरेशनल और सुपरवाइजरी शब्द तो ठीक है, इसको कृपया करके बॉटम लेवल पर मत लिखिएगा, नहीं तो बॉटल में सिर्फ पानी भरेंगे जिंदगी भर। Starts from top to bottom, तो भाई टॉप लेवल डायरेक्ट करेगा मिडिल को, मिडिल डायरेक्ट किसको करेगा?
ऑपरेशन को। ट्रेन में ट्रैवल किया होगा आप सबने बच्चों, कभी अगर आपकी आदत रही हो कि भाई भागती हुई ट्रेन को पकड़ना, हाँ सर वो डीडीएलजे वाला सीन शूट करना है, फर्क सिर्फ इतना है शाहरुख खान की जगह हमारे पापा या भैया होंगे और हमारी जगह हमारा छूटा हुआ लगेज होगा जो कुली भाग भाग के हमको पकड़ा रहा होगा। Is that clear? चलिए, तो वहां पे आपने देखा होगा कि एकदम लास्ट डिब्बे में एक वो गार्ड होता है और वो सो कॉल्ड ग्रीन कलर की लाइट चमकाता है। ये डायरेक्शन होता है कि भाई टाइम हो गया है, अब तुम इसको आगे बढ़ाओ। He is also doing what children? Directing. और फिर जैसा प्रियंका जी ने पूछा कंट्रोलिंग में और क्या फर्क होता है डायरेक्टिंग में, सर स्पीड उतनी ही चलानी है जितनी हमारी अथॉरिटी है। धीरे चलाएंगे तो भी पीनल एक्शन है और तेज चलाएंगे तो भी पीनल एक्शन। जैसे Vande Bharat automatic door closure वगैरह है, जब से वंदे भारत लॉन्च हुई है लोगों का दलिद्रापा, स्टेशन छोड़ने पूरा मोहल्ला जाता था ना, वो कम हो गया है। और गलती से अगर आप अंदर चले गए, बस अब अगले स्टॉपेज पे आपको उतारा जाएगा और आपसे सुविधा शुल्क भी लिया जाएगा। तो एक दो मेरे जानने वाले वो ऐसी हरकत कर चुके थे। अब भाई ओल्ड एज पेरेंट्स थे तो मजबूरी भी थी। उनके पापा भी कहने बेटा तुम जाने नहीं, हम आराम से चले जाएंगे, चौधरी समझ रहे थे अपने आप को, समझ में आ गया। रेल मंत्री उनका सो कॉल्ड चाचा लगता है, तो था चाचा विधायक है हमारे। तो अब ट्रेन चल दी, इलाहाबाद से जाना था दिल्ली ट्रेन को, तो सीधे गए ट्रेन के इंजन तक। तो वहां पे बोला भाई मैं गाड़ी थोड़ी सी स्लो करूंगा, तब तक ट्रेन बीस पच्चीस किलोमीटर आगे जा चुकी थी। और लूप लाइन में तो आप उतरिएगा मत, साइड लाइन पे प्लेटफॉर्म पे हल्का सा जंप कर जाइएगा। और एक दाबर तो ऐसे भी हो चुका है, लेडीज हैं, थोड़ी इज्जतदार लेडीज, वो तो पता लगा कानपुर दिल्ली निकलनी इलाहाबाद से, और टिकट भी देना पड़ा। समझ में आ गई भाई बात पक्का? चलिए, copy all points. So how it initiates action children. So other functions like planning, organizing and staffing are also connected with directing. जैसे मैन पावर रिक्वायरमेंट एस्टैब्लिश हो गई, अब हम अपने एम्प्लॉय को बोलेंगे भाई ये एडवर्टाइजमेंट है रिक्रूटमेंट का, और जाओ न्यूज़पेपर एजेंसी में पेज थ्री में इसको प्रिंट करवा लो। What we are doing, we are directing, we are initiating an action. I repeat, we are initiating an action so that the recruitment process may start. खोपड़े में बात गई। टीचर पहले दिन क्लास में आता है, थोड़ा सिलेबस वगैरह के बारे में आपको जिक्र करता है। That is also called as what children? Initiate action. समझ में आ गया? समझ में आ गया? प्लानिंग की बात करें, मीटिंग है बोर्ड ऑफ डायरेक्टर्स की, गवर्निंग बॉडी की, और किसी मामले पे कोई पॉलिसी बननी है। Let us से भाई एम्प्लॉइज के लीव रूल्स को एडिट किया जाए। What leave rules? क्योंकि गवर्नमेंट ने वर्कमैन कॉम्पनसेशन एक्ट में थोड़ा सा चेंज कर दिया है। तो भाई एजेंडा मीटिंग का रखा जाएगा, एजेंडा मतलब टॉपिक फॉर डिस्कशन। तो यहाँ पे प्लानिंग जब करेंगे तो समबडी हैज टू स्टार्ट। तो जो मैनेजिंग डायरेक्टर होगा या सीईओ होगा वो स्टार्ट करेगा, भाई today we'll be having the following agenda to talk for, to discuss the leave rules. बस एक ही पॉइंट था, ज्यादा था ही नहीं। दूसरा, any other matter with the permission of the chair, ऐसे एजेंडा बनाया जाता है। कभी आपने मीटिंग वीटिंग इस तरह से की हो, पढ़ी लिखी मीटिंग, तो ऐसा होगा। समझ में आ गई बात?
समझ में आ गई बात? ऑर्गेनाइज करना है चीजों को, कहाँ पे रखना है, कैसे लोगों को जॉब देना है, क्या सिस्टम चलेगा, that is all called as directing. अभी जैसे आईटी का एग्जाम होता है चिल्ड्रन, तो आपने शायद ये जोसा का नाम सुना होगा। हाँ सर, ये डोसा का भाई है जोसा। आईटी का जो पूरा काउंसिल होता है, joint online system for application of admission, तो उसको जोसा बोलते हैं, जोसा काउंसलिंग। तो अगेन आईटी कानपुर अगले साल आईटी का एग्जाम कराएगा। इस साल शायद आईटी खड़गपुर ने कराया था या आईटी चेन्नई किसी ने कराया था। तो हर साल एक IT turn by turn exam कराती है। जो नई आईटीज अभी उनको चांस नहीं दिया जाता, पता लगा बेकार से बेकार पेपर बना दें और रैंक 720 में 720 जैसे नीट में हुआ, यहाँ 355 56 इस बार आया था, इससे ज्यादा स्कोर आज तक किसी का आया नहीं। तो जो आईटी इसको स्टार्ट करती है, भाई हम एंट्रेंस कराएँगे, हमारे यहीं सो कॉल्ड सॉफ्टवेयर प्रोपोगेट किया जाएगा और यहीं से काउंसलिंग होगी। तो that IT is set to initiate and action. समझ गए बात को बच्चों? समझ गए बात को? कंटिन्यूअस प्रोसेस। ऑर्गेनाइजेशन का स्ट्रक्चर जब जब चेंज होगा, एक्सपैंड हो गया ऑर्गेनाइजेशन, ज्यादा लोगों की रिक्रूटमेंट हो गई। पहले एक डिपार्टमेंट था, अब ऑफिस बढ़ा है तो हमने दो डिपार्टमेंट कर दिए। अभी आपने देखा होगा पुराना जो हमारा वो था बच्चों, क्या कहते हैं उसको, पार्लियामेंट हाउस, वो डिस्कार्ड हो गया, अब नया पार्लियामेंट हाउस बन गया, ताकि सारे के सारे लोकसभा राज्यसभा के लोग एक साथ एक ही पर्टिकुलर हॉल में इंपॉर्टेंट केसेस जब डिस्कस हो तो बैठ पाए। और आने वाले टाइम में 2029 का जो यूनियन इलेक्शन होगा चिल्ड्रन, जो अभी ये 543 पे इलेक्शन होता है ना, ये सीट्स बढ़ाई जाएँगी। क्यों बढ़ाई जाएँगी सर? क्योंकि बच्चों पॉपुलेशन के हिसाब से एमपी एमएलए डिसाइड होता है। एक रफ आइडिया मेरे पास है, I don't know I am, uh, so called how much perfect on this. हर 4 लाख की पॉपुलेशन पे एक एमएलए होता था और हर 3 एमएलए पे सो कॉल्ड एक एमपी होता था। मतलब 12 लाख की पॉपुलेशन पे एक मेंबर ऑफ पार्लियामेंट बनाया जाएगा। अब पॉपुलेशन तो इंडिया की इतने सालों में इतनी बढ़ गई, बट क्या हमारे number of member of parliament बढ़े? नहीं बढ़े। फिर विमेन पार्टिसिपेशन की बात की जा रही है, हमारे प्लान्स में विमेन एम्पावरमेंट था, तो लगभग अब नया इलेक्शन 1283 या 1289 सीट्स पे होगा बेसिकली। तो जैसे तेलंगाना को इन्होंने क्रिएट किया, एक स्टेट को छोटा करके आंध्र प्रदेश को, यूपी को छोटा किया तो इन्होंने वो बना दिया, क्या कहते हैं, उत्तराखंड, देहरादून उसकी कैपिटल बन गई। बिहार का इन्होंने Jharkhand, Chhattisgarh and all that कर दिया। तो ये डिविजन्स, कल को पॉपुलेशन बढ़ेगी, मैनेजमेंट डिफिकल्ट हो जाएगा, तो ये काम करना पड़ेगा। तो it is a <coughs> continuous process. समझ में आ गया? तो कुछ ऐसा होता है बच्चों। Done this? Essential at every level. जैसे प्लानिंग परवेसिव है, this is also pervasive. Top level will give order to the middle level, middle level will give order to the lower level. Top level तो पॉलिसी से ही इंस्ट्रक्शन लेगा, मिडिल लेवल को इंस्ट्रक्शन कौन देगा? टॉप लेवल। और ऑपरेशनल या सुपरवाइजरी लेवल को इंस्ट्रक्शन कौन देगा? लोअर लेवल। लोअर लेवल देगा, मिडिल लेवल देगा। Who will motivate whom? Top level will motivate the middle level and middle level will motivate the लोअर लेवल क्या मिस्टर मुकेश अंबानी, जो चीफ एग्जीक्यूटिव ऑफिसर या मैनेजिंग डायरेक्टर रिलायंस इंडस्ट्रीज के, ये सेल्समैन को एक मोटिवेशनल टॉक डिलीवर करेंगे? बिल्कुल नहीं। शादी में भुजिया दिए थे पचास रुपए का डिब्बा। इससे अच्छी तो भाजी हमारे भैया की शादी में आई थी। चार सौ का डिब्बा था। लखनऊ से बनवाया था ब्राउन बेकर से। नहीं, जे जे बेकर से ना। तुषार जी, कौन सा फ़ेमस बेकर है लखनऊ में? Mister Brown.
Yes sir.
चलिए।
सर नाम चेंज हो गया, डनब्रो हो गया।
ये डैनब्रो हो गया। बुलाया नहीं उन लोगों ने मेरे को। फीता कटवाने के लिए। चलिए भाई be quick be quick be quick चलते हैं आगे। Starts from top to bottom के पहले जो पिछला वाला पॉइंट था उसमें एक चीज और बताते हैं। आपके घर में सो कॉल्ड ग्रैंड पेरेंट्स होंगे चिल्ड्रन, नाना नानी नहीं, दादा दादी। नाना नानी तो मामा जी के साथ रहते हैं। Is that clear? तो दादी माँ मम्मी को इंस्ट्रक्शन देती होंगी, हाँ सर बहुत बोलती रहती हैं, और मम्मी आपको वो भी सर बहुत बोलती रहती हैं। जब आप उस उम्र में जाएँगे आप भी ऐसे ही बहुत बोलेंगे। It's a generation genre. खोपड़े में बात गई तो ये आ ही जाता है सड़ूपन दिमाग में। इसीलिए आदमी कहता है भैया सत्तर पचहत्तर पहुंचो तो निपट लो, ना हम परेशान ना सामने वाला परेशान। समझ में आ गया? एसेंशियल एट एवरी लेवल। चलिए, start from top to bottom. तो how does it start from top to bottom children? भाई लोअर लेवल में सबसे ज्यादा डायरेक्शन की जरूरत है, क्योंकि सबसे ज्यादा बैल बुद्धि यहीं पे होते हैं। उससे कम जरूरत कहां पे है? मिडिल लेवल पे। और ये गलत भी हो, यस बॉस डोंकी और हॉर्स, आपको सो कॉल्ड बॉस को एकदम बॉस ही बोलना है, चाहे वो घोड़ा हो चाहे वो गधा हो, चाहे उसकी पॉलिसी ठीक हो चाहे गड़बड़ हो। तो it is yes boss donkey और हॉर्स। एग्जाम में ना लेके चले आना, पता चला हेड एग्जाम में जीरो दे दे नंबर पे, और जो कॉपी चेक कर रहा है टीचर उसने फुल मार्क्स दिए थे आपको, क्योंकि बॉस तो वहां पे हेड एग्जामिनर है, आप निपटा दिए जाएंगे। तो ये होती है बच्चों हायरार्की। क्या होती है? हायरार्की। चलिए, हायरार्की का मतलब तो पता है ना सबको भाई, the position of top to middle to operational level children. चलिए लेट्स कंटिन्यू फर्दर। सर इसका इंपॉर्टेंस भी पढ़ना है, थोड़े इंपॉर्टेंस सेम है बच्चों, टेंशन लेने की जरूरत नहीं है। ये चीज आपने देखी होगी, अगर लीडर ही नहीं होगा, एक्शन इनिशिएट ही नहीं होगा, क्या स्क्वाड मार्च करेगा? Not at all. अगर आपको टारगेट ही नहीं देगा आपका मैनेजर, तो क्या आप उसको अचीव करने के लिए कुछ काम करेंगे? Not at all. If anything changes in the organization at the level of operations, पहले मैनुअल टाइपिंग होती थी, मैनुअल मतलब वो टाइपराइटर से, और अब कंप्यूटर आ गया ताकि एडिटिंग वगैरह इजीली से हो जाए, और एम्प्लॉइज एक्सेप्ट करने को तैयार नहीं है in a publishing house this change, तो एम्प्लॉइज को मोटिवेट करना पड़ेगा थोड़ा सा, भाई इससे आपकी एफिशिएंसी लेवल बढ़ जाएगा, कंफर्ट लेवल बढ़ जाएगा, और सबसे बड़ी चीज आपके सैलरी लेवल्स भी बढ़ जाएँगे। खोपड़े में बात गई। तो लीड एम्प्लॉइज अगेन मोटिवेशन, बिना कुछ बोले कुछ किए क्या आप मोटिवेट कर पाए किसी को? नो। गूँगा आदमी मोटिवेट कर सकता है, अंधा आदमी कर सकता है सर। आप श्रीकांत मूवी देख लीजिए, गूँगा भी कर सकता है, अंधा भी कर सकता है, सब कर सकते हैं। जिन लोगों को नजर नहीं आता, जो बोल नहीं सकते, they can do some act to motivate, और जिनको बोलना आता है वो तो मोटिवेट भी कर देते हैं और जीवन डिस्टर्ब भी कर देते हैं। चलिए भाई, स्टेबिलिटी एंड बैलेंस, कहाँ पे क्या ज्यादा हो रहा है, रिक्वायर्ड नहीं था, उसको कम करना है। कहाँ पे क्या कम हो रहा है, रिक्वायर्ड थोड़ा ज्यादा है, उसको बढ़ाना है। तो you will maintain the revenues if they are going down by giving incentive to the staff. You can lead them, you can motivate them to sell more and more because they will get more salary hike, they will get better incentive. तो आपके ऑर्गेनाइजेशन में सो कॉल्ड स्टेबिलिटी बनी रहेगी रेवेन्यूज की। सर बैलेंस का मतलब कुछ ऐसा हो गया, अगर एम्प्लॉय को लग रहा है कि भाई मैं कितना भी एफर्ट कर लूँ मेरी सैलरी तो उतनी है, वो छुट्टी लेना स्टार्ट कर देगा, नौकरी छोड़ के एक से दूसरे दूसरे तीसरे के पास जाएगा। और अगर आप नहीं चाहते कि लेबर टर्नओवर हो ज्यादा, लोग ज्यादा भागे, तो आपको उनको मोटिवेट करना पड़ेगा, कुछ फाइनेंशियल इंसेंटिव्स या कुछ नॉन फाइनेंशियल इंसेंटिव्स देने पड़ेंगे। चलो, have you heard the name of Miss Kiran Bedi? ये इंडिया की पहली लेडी आईपीएस ऑफिसर थी। इनका प्रमोशन ड्यू था, बट इनके काउंटर पार्ट एक मेल ऑफिसर को प्रमोट कर दिया गया। तभी ये अरविंद केजरीवाल जी और दूसरे कौन थे भाई, अन्ना हजारे और किरण बेदी जी, ये तीनों लोकपाल बिल को लेकर धरने बैठ गए थे। निपट गए बेचारे अन्ना हजारे जी, वो चीफ मिनिस्टर बन गए और वो एक स्टेट की गवर्नर बन गई। समझ में आया क्या मेंटेन हुआ? Stability and balance. Copy all points. चलिए एक एक करके पढ़ना स्टार्ट करते हैं। सो टेक एन एग्जाम्पल की कंडीशन चेंज हो गई। अभी तक एम्प्लॉइज को बोला जा रहा था in a particular office design department में कि भाई आप अपने स्किल्स यूज करके बढ़िया डिजाइन, कार हो गई, कपड़े हो गए, शूज हो गए, घर के इंटीरियर्स हो गए, बेबी क्लोथ्स हो गए, टॉयज हो गए, इनको डिजाइन करिए। बट एक कॉम्पिटिटर आ गया, वो यूज करने लग गया पिक्चर जीपीटी। क्या यूज करने लग गया? पिक्चर जीपीटी। पता है ना क्या होता है? आप बस उसको बता दीजिए किस तरह की पिक्चर आपको चाहिए, वो बढ़िया पिक्चर बना के डिजाइन बना के दे देगा। इसी तरह से कॉन्सेप्ट आ गया है सोनार का, ये पेड है, आप इसमें बस शाहरुख खान की फोटो कॉपी कर दीजिए, कैटरीना कैफ की फोटो कॉपी कर दीजिए और बता दीजिए कि भाई इस तरह का डांसिंग सीन चाहिए, गाने की ये लिरिक्स हैं, इस तरह का बैकग्राउंड चाहिए। शाहरुख खान को और कैटरीना कैफ जी को हवा तक नहीं लगेगी, एक चार मिनट का बढ़िया वीडियो तैयार हो जाएगा।
तो सर आने वाली फ़िल्म इंडस्ट्री, आने वाली सारी इंडस्ट्रीज़ इस एआई और IT की वजह से सिर्फ़ उन लोगों को हेल्प करेगी who are super skilled. What super skilled. Average jobs अगले पाँच साल में खत्म हो जाएँगी। जितनी आईआईटीज हैं ये सारी की सारी आज बीटेक इन कंप्यूटर साइंस तो कराती हैं नाम से, क्योंकि भाई उनके स्टैंडर्ड ऑपरेटिंग प्रोसीजर में कोर्स का नाम ये लिखा है। उसको चेंज करने के लिए काफी पेपरबाजी, काफी नेतागिरी, देयर आफ्टर उनके स्टैट्यूट में लॉ में चेंज करना पड़ेगा। तो वो बीटेक इन कंप्यूटर साइंस रहेगा बट स्पेशलाइजेशन इन एआई हो जाएगा। एनआईएफटी लोग पढ़ते थे भाई, आज भी पढ़ते हैं। अभी मेरी एक स्टूडेंट है, उसको all India three rank selection हुआ एमएफएम, तो अब वहाँ पे भी आपको डिजाइन में एआई आ जाएगा। तो ये नई टेक्निक जो दुनिया में रिक्वायर्ड है ये चाहिए। तो जो पुराने टीचर्स हैं वो पढ़ाना नहीं चाहेंगे, उनको आता ही नहीं है। जो पुराने इंप्लॉइज जॉब कर रहे थे, जो हाथ से डिजाइन बनाते थे, वो कहेंगे नहीं हमारे लिए बड़ा अनइवन है, हम इसको अडाप्ट नहीं करेंगे। तो उनके सामने दो ऑप्शन रखे जाएँगे, either you quit from your job, या आप अगर नए टेक्नोलॉजी को, नई टेक्निक को अडॉप्ट करते हैं तो हम आपको प्रमोट भी करेंगे और आपको इंसेंटिव भी देंगे। तो इसलिए DIRECTING होना ये एक तरह का लीडरशिप का कॉन्सेप्ट था, बहुत जरूरी है बच्चों। समझ में आ गई बात? तो आज जहाँ पे भी टीचर्स का रिक्रूटमेंट का एडवर्टाइजमेंट निकलता है चिल्ड्रन, वहाँ पे हर जगह लिखते हैं proficiency, sorry proficiency in online teaching. What online? क्योंकि पता है भाई भयंकर बारिश हो जाए स्कूल बंद हो जाएगा, बरसात हो जाए स्कूल बंद हो जाए, कुछ हो जाए स्कूल बंद हो जाएगा। और सिर्फ ये बारिश, सर्दी, खांसी, ये सब किसको लगता है? नर्सरी टू एट्थ वालों को, नाइन टू ट्वेल्थ के बच्चे और सारे टीचर्स ये लोहे के बने हुए हैं। और जो सर वो आठवीं में फेल हो गया उस दलिद्दर को स्कूल बुलाओ, क्योंकि अगर वो पास होता तो नौवीं में होता, वो आएगा। Is that clear? तो ये चेंज ऑफ सीजन वगैरह का नाटक चलता है ना स्कूलों में, तो यहाँ पे पढ़ाई का नुकसान ना हो तो टीचर्स को प्रोफेशन होना चाहिए ऑनलाइन टीचिंग में। तो जब ये चेंज आया, जिन टीचर्स ने इसको प्रेफर कर लिया सो कॉल्ड, वो चल गए आगे, और जिन्होंने नहीं किया वो निपट गए। समझ में आ गई बात? समझ में आ गई बात भाई? डन ऑल? कॉपी कर लिया? अजय जी कॉपी कर लिया आपने? सोच रहे थे कॉपी करने के लिए कि करेंगे ना करें, चलिए लिख लीजिए भाई। Moving ahead children, leads to stability and balance. ये लास्ट पॉइंट पहले ही आ गया, स्टेबिलिटी एंड बैलेंस चिल्ड्रन। जब तक आपस का कम्युनिकेशन ठीक नहीं होगा, can we show our leadership and motivate the employees? Not at all. तो अगर इंसान भाग रहा है, आपकी ऑर्गेनाइजेशन से नाराज है, तो आपको उसको मोटिवेट करना पड़ेगा, एक नई राह दिखानी पड़ेगी, एक नया टारगेट उसके लिए सेट करना पड़ेगा, तभी वो भागेगा नहीं, उल्टा और जो लोग होंगे वो इसको ज्वाइन करना चाहेंगे। तो अगर आज की तारीख में कोई स्टूडेंट बीटेक करता है आईटी से या कहीं से भी, उसका पहला सपना होता है कि कहाँ पे जॉब करना है, गूगल। और अगर गूगल में नौकरी नहीं मिलती तो वो ट्राई करता है तो इन्फोसिस में जाएँगे, वहाँ नहीं मिलती तो सोचता है कि टीसीएस में जाएँगे, वहाँ नहीं मिलती सोचता है एचसीएल में जाएँगे, वहाँ नहीं मिलती सोचता है चलो वापस घर, अब बापू के कैश पे ऐश करना है और मम्मी के कैश पे भी ऐश करना है। समझ में आई बात कि नहीं आई बात? खोपड़े में बात गई। तो भाई लीडरशिप एंड मोटिवेशन से ही आप अपने ऑर्गेनाइजेशन में एम्प्लॉयज को रिटेन कर पाएँगे, और अगर थोड़ा हड़का हड़का के रखेंगे तो सो कॉल्ड वो भाग जाएँगे। समझे बात को या नहीं समझे? समझ गए बात को भाई? पक्का? चलिए, तो एम्प्लॉय को मोटिवेट करना बहुत जरूरी है। आपने हरकत देखी होगी मम्मी के द्वारा नौकरों के ऊपर की गई, जब उनको लगता है भाभी जी अब अगले महीने से नहीं आएँगे हम, अब मम्मी की हालत खराब, आपका भी एग्जाम चालू होने वाला है और उन्होंने भी एक दो किट्टी पार्टी और ज्वाइन कर ली है, तो बर्तन कौन मांजेगा? सर दादी माँ, उनकी पहले ही पच्चीस किट्टी पार्टी चल रही है, दादाजी वो और पापा तो भाई ऑफिस में और शॉप पे बिजी हैं, गाज आप ही पे गिरेगी। तो आप उसको समझाएँगी, मम्मी समझाएँगी कि भाई अभी काम मत छोड़ के जाओ, इज दैट क्लियर? उसकी थोड़ी सी सैलरी बढ़ा दी जाएगी, समझ में आ गया? उसको कुछ मम्मी अपनी नई साड़ी शॉपर स्टॉप से लेके आई थी पहनने के लिए, मम्मी ने सोचा अपॉर्चुनिटी कॉस्ट, ये भाग जाएगी तो नुकसान होगा, नई साड़ी मम्मी ने उसको गिफ्ट कर दी। तो these are the ways to show leadership and motivation, is that clear? या बोला गया अगले महीने से तुम्हारी तनख्वाह बढ़ा देंगे ताकि वो एम्प्लॉय छोड़ के ना जाए। Fundamental logic is clear? Copyfied, copy कर लिया सबने? चलिए, इनिशिएट एक्शन ये आप पढ़ चुके हैं। अगर वर्कर्स को कोई भी प्रॉब्लम है अपने काम में चिल्ड्रन, वो अपना डाउट किससे क्लियर करेंगे भाई? मिडिल लेवल वाला होगा तो टॉप लेवल के पास जाएगा और लोअर लेवल वाला होगा तो मिडिल लेवल के पास जाएगा। तो यहाँ पे सुपरविजन भी आ जाता है। तो ये लिखा हुआ है, सेम पॉइंट है, तो फिर से आपको लिखने की कोई जरूरत नहीं है इसको, ठीक है। बिना DIRECTING के can we motivate our employ children? No भाई, कुछ बोलना पड़ेगा ना, कुछ करना पड़ेगा मोटिवेट करने के लिए। तो उसी करने वाली टेक्निक को क्या बोलते हैं? DIRECTING। You may speak something, you may so called create some targets, you may give some contest कि भाई इतना टारगेट पूरा कर लोगे तो चाइना का वन वीक का फैमिली ट्रैवल अलाउ कर देंगे। एम्प्लॉय कह रहे नहीं मैं अकेले चला जाऊँ, फैमिली के साथ नहीं जाना मेरे को। वो फैमिली जाते हैं, छोटे बच्चे बड़ा परेशान करते हैं, वाइफ कहती है यहाँ शॉपिंग करना है, वहाँ शॉपिंग करना है, मैं अकेले चला जाऊँगा। हाँ तो अकेले वाला टारगेट जो है प्रतापगढ़ का है, हाँ ठीक है मैं यहीं चला जाऊँगा। बात समझ में आ गई? सो एम्प्लॉयज को जब आप मोटिवेट करेंगे, they will be willingly to contribute their maximum efforts in the organisation और वो काम चोर नहीं होंगे। समझे इस बात को या नहीं समझे? खोपड़े में बात गई। और दुनिया में सबसे पहला मोटिवेशनल लेक्चर किसने डिलीवर किया था पता है बच्चों? जिनको मैंने भगवत गीता डिक्टेट की थी, कौन थे? कृष्ण जी। और किसको उन्होंने ये लेक्चर दिया था? अर्जुन जी। अर्जुन तो ऐसे बोले जैसे पापा गाड़ी ड्राइवर है, अर्जुन है, अर्जुन कल चले आना। समझ में आ गया? तो चाहते तो वो अर्जुन को बोलते चल तू घोड़ा हाका, समझ में आ गया? तो वरुण का नहीं, मैं सारथी बनूँगा। सारथी मतलब हाँ, जो कैरियर होता है बेसिकली, कहाँ घोड़े को कब लेके जाना है। तो उन्होंने दो चॉइसेस दी थी। दुर्योधन को बोला था या तो मेरी सेना ले लो या तो मेरे को ले लो। तो दुर्योधन थोड़ा हबशी टाइप का था, समझ में आ गया, बड़बड़ाता ज्यादा था, दिमाग बुद्धि कम थी उसकी। समझ रहे हैं सब लोग, समझ रहे हैं? चलिए, तो जीवन में अर्जुन बनिए, दुर्योधन कभी ना बनिए। Is that clear? तो सो कॉल्ड दुर्योधन ने सोचा ये इतने इंटेलिजेंट जीनियस, तो इनकी जो सेना होगी उसमें भी ढेर सारे इंटेलिजेंट जीनियस। तो Duryodhan ji value of final goods and services के चक्कर में अटक गए और उनकी सेना को ले बैठे। और अर्जुन जी ने क्या किया, फैक्ट्री के प्लांट एंड मशीनरी को ही ले लिया। नहीं समझे बात को? समझ में आ गया? चलिए डन दिस, लिख दिया। चलिए, स्टेबिलिटी एंड बैलेंस हो तो चुका है, पता नहीं बार बार क्यों पढ़ाया जा रहा है भाई। चलिए, principles will be completing in the next lecture. चलन, डायरेक्टिंग के लिए चीजें जरूरी क्या है? बिना कम्युनिकेशन क्या आप डायरेक्टिंग कर सकते हैं? नहीं कर सकते। यूनिटी ऑफ कमांड याद है बच्चों क्या था? एक सबॉर्डिनेट को एक ही सुपीरियर से ऑर्डर्स मिले या एक सुपीरियर को एक प्लान दिया जाए, वो यूनिटी ऑफ डायरेक्शन था। यूनिटी ऑफ कमांड का मतलब एक सुपीरियर के नीचे ढेर सारे सबॉर्डिनेट्स हो सकते हैं, बट एक सबॉर्डिनेट को इंस्ट्रक्शन एक बार में एक टाइम पे एक ही से मिलना चाहिए। You should be knowing the suitable technique. Harmony of objectives, इसका क्या मतलब होता है सर? जो हमारा टॉप मैनेजमेंट है, जो हमारा लीडर है, अगर उसका टारगेट है सेल्स मैक्सिमाइजेशन और हम सोच रहे हैं नहीं सेल्स मैक्सिमाइजेशन नहीं, कम कमोडिटी को ही हाई प्राइस पे चिपका देंगे कस्टमर को, ये ऑब्जेक्टिव नहीं था। हमारा ऑब्जेक्टिव क्या था? सेल्स को मैक्सिमाइज करना है, प्रॉफिट को मैक्सिमाइज नहीं करना। मारुति जैसा बनना है, होंडा जैसा नहीं बनना। तो होंडा कहता है कि भाई कम गाड़ियाँ बेचो बट प्राइस हाई रखो। मारुति कह रहा है कि भाई गाड़ियाँ ज्यादा बिकनी चाहिए चाहे प्राइस कम। बात समझ में आई कि नहीं आई? पक्का? तो अगर आप अपने पापा मम्मी के साथ रेस्टोरेंट गए और किसी रिलेटिव को डिनर पे आपने इनवाइट कर लिया, आपका ऑब्जेक्टिव है इनको थोड़ी रईसी दिखानी है, तो आपने मंगवा लिया झड़झड़ाता हुआ खाना, क्या बोलते हैं उसको, सिजलर। मैं बचपन से सिजलर खाने का बड़ा शौकीन रहा हूं, तो पहले मैं बोल नहीं पाता था बचपन में सिजलर। तो पंजाबी में एक शब्द होता है, तो मैं उसको बोलता था पापा वो जो सड़ता बलता आता है उसको मंगवाओ, बड़ा बढ़िया है। कह रहे तुम कभी सिजलर नहीं बोल पाओगे, बेकार है तुम्हारा इंग्लिश मीडियम पढ़ना। मैंने कहा सीख जाऊंगा सीख जाऊंगा सीख जाऊंगा। फिर बाद में थोड़े बड़े हुए, तीसरी चौथी में जब पहुंच गए तो वो जो धुएं वाली डिश है वो मंगवाओ। Is that clear? फिर उसके बाद आप सीख गए हैं। कभी कभी ऐसा हो भी जाता है, बोलते हैं वेटर को, ए वो जो बगल टेबल में लाए वो जरा वो ले आओ। कह रहे सर उसको लजानिया बोलते हैं। मैंने कहा जो भी है मेथी की सब्जी लगती है मेरे को तो, और ब्रेड ना लाना, पराठा लेके आना साथ में।
खोपड़े में बात गई कि नहीं गई? चलिए तो हार्मोनी ऑफ़ ऑब्जेक्टिव का मतलब समझ में आ गया। आपका ऑब्जेक्टिव था गेस्ट को भोकालबाजी दिखानी है और पापा का ऑब्जेक्टिव था बढ़िया पौष्टिक आहार खिलाना है। तो पापा ने, आज ये कौन सा है? फ्राइडे हाँ। पापा ने बटर चिकन ऑर्डर कर दिया, ब्लैक दाल ऑर्डर कर दी। भाई एक दो यूनिट्स आएँगे तो चार पाँच लोग खा लेंगे। आप चले रईसी दिखाने, आपने सिजलर ऑर्डर कर दिया। तो that is objects की हार्मोनी नहीं है, ये सही डायरेक्शन नहीं हो पाएगा। तो दोनों के ऑब्जेक्टिव्स सेम होने चाहिए। Is that clear? Follow through, जो भी आपने डायरेक्शन दिया है वो कहाँ तक अचीव हुआ, ये काम बच्चों कंट्रोलिंग में भी होता था, यस और नो? सर सात आठ चैप्टर पढ़ने के बाद ये समझ में आ गया, दो चार पन्ना पढ़ लो सब वही है। ऐसा नहीं है, hair line differences are there. Planning में सारी बात टेबल पे होती है, पॉलिसी के ऊपर बातें डिस्कस होती हैं, यहाँ पे लोगों के साथ इंटरेक्शन होता है। Is that clear? जैसे कंप्यूटर सॉफ्टवेयर होता है, आप बस एक ही चीज जानते हैं, उसको क्लिक करेंगे तो खुल जाएगा, बट उस प्रोग्राम के पीछे कितना डॉट डीएलएल होगा, कितनी डॉट ईएक्सी होगी, कितनी डॉट टीएमपी होगी, ये भी तो होगा ना। तो ये वो चीजें हैं बेसिकली होती है, बट आपको नजर नहीं आती। लीडरशिप के लिए भी क्या जरूरी है बच्चों? डायरेक्टिंग। या जब आप डायरेक्टिंग करते हैं, कुछ ऐसी बातें आप बता देते हैं एम्प्लॉइज को, तो वो आपको एकदम सर्वज्ञानी सर्वब्रह्मा समझने लग जाते हैं। खोपड़े में बात गई। इनफॉर्मल ऑर्गेनाइजेशन में ही अप्लाई होगा बच्चों कि फॉर्मल में अप्लाई होगा? इनफॉर्मल, क्योंकि फॉर्मल में तो ऑलरेडी नियम कायदे कानून बने, किसको क्या काम करना है, तो डायरेक्टिंग की ज्यादा जरूरत कहां पे है? इनफॉर्मल, क्योंकि फॉर्मल तो ऑटोमेटिक है, नो नीड टू सुपरवाइज, तुमको टारगेट दिया, नहीं करोगे नौकरी से बाहर। बट अगर हमको लग रहा है कि ढेर सारे लोग नौकरी छोड़ के जा रहे हैं, is that clear? उनको लग रहा नहीं हमसे नहीं हो पाएगा, अब यहाँ पे भाई साहब को जाना पड़ेगा, उनको समझाना पड़ेगा। तो वो फॉर्मल बस तभी तक था जब तक टारगेट फिक्स थे। जब भागने लग गए, डिब्बा गोल, हालत खराब, डायरेक्टर साहब मैनेजर साहब पहुँच गए समझाने बुझाने के लिए। तो it is informal. Maximum individual contribution हो, मशीनें तो काम कर ही रही हैं। तो कंट्रोलिंग में और डायरेक्टिंग में डिफरेंस आपको समझ में आ गया? सारे पॉइंट्स कॉपी कर लिए। तो कौन सी फॉर्म है ये? रश फोम। समझ में आ गया? चलिए, that's all for today.